Welcome to Study Watch. Mystery of the Talking Fan, बात करते हुए पंखे का रहस्य। ठीक, टॉकिंग फ़ैन का मतलब क्या है? बात करने वाला पंखा। मिस्ट्री का मतलब जैसा हम जानते हैं रहस्य, बात करने वाले पंखे का रहस्य। ये पोएम है, ये एनसीईआरटी के Class 7 की इंग्लिश की बुक हनीकॉम्ब का ये, ये यूनिट 6 की पोएम है। ठीक, यूनिट 6 की पोएम है और यूनिट 6 की जो स्टोरी है एक्सपर्ट डिटेक्टिव्स, उसकी वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं। तो चलिए समझते हैं ये पोएम किसके बारे में है, पोएट क्या कहना चाहता है। तो ये जो Mystery of the Talking Fan है, ये आवाज़ करते हुए एक पंखे पर आधारित पोएम है। पोएट बताता है कि पंखा लगातार कुछ कहना चाहता है, हालांकि पोएट पंखे की आवाज़ को समझ नहीं पाता है। तभी कोई पंखे की सर्विसिंग कर जाता है और पंखे से आवाज़ आना बंद हो जाती है। इस तरह पोएट ये समझ जाता है कि पंखा ऑयलिंग की डिमांड कर रहा था, पंखा सर्विसिंग की डिमांड कर रहा था, और फिर उसका सारा रहस्य समाप्त हो जाता है कि जो शुरू में वो जानना चाहता था कि ये पंखा आखिर कहना क्या चाहता है, वो जो रहस्य था वो समाप्त हो जाता है। तो ये छोटी सी पोएम है, इसी के बारे में है। आखिरी में मैं इसकी समरी भी आपको बता दूंगा। चलिए पहले हम लोग लाइन बाय लाइन पढ़ लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। Is there a ceiling fan in the room where you are sitting now? Is there a ceiling fan, क्या कोई सीलिंग फ़ैन है? सीलिंग फ़ैन का मतलब जो ऊपर वाली सीलिंग पर जो लगा पंखा रहता है उसे बोलते हैं सीलिंग। तो क्या कोई सीलिंग फ़ैन है इन the room, उस कमरे में, where you are sitting now, जहाँ पर आप बैठे हुए हैं, जहाँ पर तुम बैठे हुए हो, क्या वहाँ पर कोई सीलिंग फ़ैन है? Is the fan quiet और नॉइजी, वो फ़ैन, वो पंखा चुपचाप है या फिर आवाज़ कर रहा है? वो पंखा आवाज़ करने वाला है या फिर बिल्कुल चुपचाप रहने वाला है? If it is noisy, अगर ये आवाज़ करने वाला है, अगर इसमें से आवाज़ आ रही है, you may be sure, आप पक्के हो सकते हैं, आप इस बात को समझ सकते हैं, it is a distant relative of the talking fan, ये कोई दूर का टॉकिंग फ़ैन का, बात करने वाले पंखे का ये दूर का रिश्तेदार होगा। डिस्टेंट रिलेटिव का मतलब क्या है? दूर का रिश्तेदार। टॉकिंग फ़ैन, जैसा मैंने आपको ऊपर बताया कि बात करने वाला पंखा होगा। इन the poem, जो इस पोएम में जो टॉकिंग फ़ैन है उसका वो ज़रूर कोई रिश्तेदार होगा, अगर आपका पंखा भी आवाज़ करता होगा तो। Which you are going to read, जो पोएम आप पढ़ने जा रहे हैं, जो पोएम आप पढ़ने जा रहे हैं उसमें जिस पंखे की बात हुई है, अगर आपका पंखा जो कमरे में, जिस कमरे में आप बैठे हुए हैं, अगर उसमें भी आवाज़ वो करता है तो इसका मतलब साफ है कि वो उसका कुछ डिस्टेंट रिलेटिव वो उसका है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं पोएम क्या कहती है। Once there was a talking fan, electrical his chatter, I couldn't quite hear what he said and I hope it does not matter. कहता है वंस, एक बार, there was a talking fan, एक बात करने वाला पंखा था, एक बातूनी पंखा था, इलेक्ट्रिकल his chatter, और उसकी जो बात करने थी और उसकी जो बकबक थी, चैटर का मतलब जो उसकी बात करने का जो तरीका था वो क्या था, वो इलेक्ट्रिकल था, यानी वो बिजली से चलने वाला था। क्योंकि जैसा हम जानते हैं पंखा बिजली से चलता है तो उसकी आवाज़ भी क्या थी, बहुत इलेक्ट्रिकल थी। ठीक, वो भी बिजली की भाषा में बकबक करता था।
ठीक। I couldn't quite hear, मैं सही से नहीं सुन पाता था। क्वाइट हियर का मतलब क्या है, यहाँ पर क्वाइट का मतलब क्या है, काफ़ी, हियर का मतलब सुन पाता था या समझ पाता था। What he said, जो वो कहता था, मैं काफ़ी सही से नहीं सुन पाता था, नहीं समझ पाता था कि वो क्या कहता है। एंड I hope, और मैं आशा करता हूँ, इट डज नॉट मैटर, इससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता है। वो फ़ैन क्या कहना चाहता है इससे मुझे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता है। चलिए आगे देखते हैं। Because one day somebody oiled his little whirling motor and all the mystery was spoiled, he ran as still as water. तो कहता because, क्योंकि, इसे कोई फ़र्क क्यों नहीं पड़ता है, क्योंकि वन डे, क्योंकि एक दिन somebody oiled his little whirling motor, उसकी छोटी सी घूमती हुई मोटर पर किसी ने तेल डाल दिया, यानी उसकी उसने ऑयलिंग कर दी, उसकी किसी ने सर्विसिंग कर दी। वर्लिंग का मतलब क्या है, घूमने वाली, ठीक है, जो घूमती हो, और मोटर का मतलब जैसा हम जानते हैं जो उसमें मोटर लगी होती है, लिटिल का मतलब छोटा, तो किसी ने उसमें तेल डाल दिया उसकी मोटर में, एंड और all the mystery was spoiled, और सारा रहस्य जो है वो ख़राब हो गया। स्पॉइल्ड का मतलब क्या है, ख़राब हो जाना, ठीक, बेकार हो जाना। मिस्ट्री का मतलब रहस्य, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, तो सारा रहस्य जो है वो ख़राब हो गया। He ran as still as water, और वो इतनी शांति से चलने लगा जैसे कि पानी, यानी वो बिल्कुल पानी की तरह चलने लगा। जैसे पानी अगर बहाया जाए ज़मीन पर तो बिल्कुल पता नहीं चलता, आवाज़ नहीं आती है, उसी तरह वो भी चलने लगा। स्टिल का मतलब यहाँ पर क्या है, शांति से, ठीक है, चुपचाप, ठीक, शांति से वो चलने लगा, ठीक। तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि अगर हम इसकी समरी की बात करें या फिर पूरे इस, इसको हम अगर बताएं एक बार, तो आपको कि कह सकते हैं कि एक बार एक बिजली का पंखा था, वह बिजली में ही बकबक किया करता था। वह क्या कहता था, पोएट उसको ठीक से सुन नहीं पाता था और वो उसको समझ नहीं पाता था, और उसे लगता था कि इससे कोई फ़र्क भी पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि एक दिन कोई आता है, उसकी घूमती हुई मोटर में तेल डाल देता है और सारा रहस्य जो है वो नष्ट हो जाता है। अब वो बिल्कुल चुपचाप पानी की तरह चलने लगता है, ठीक। इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं। ये आपकी पोएम ये ख़त्म होती है, Mystery of the Talking Fan. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.